असलाम अलेकुम तो स्वागत है आप सभी का ग्यापन इकेडमी के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं 12 क्लास के उर्दू के केकिशा के किताब से चैप्टर नंबर 28 जिसका नाम है मैं यूनिवर्सिटी में और ये चैप्टर है ये एक खुदनविष्ट है अब बात आती है कि खुदनविष्ट किसे कहते हैं तो चलिए सबसे पहले हम लोग यही समझते हैं कि आखिर खुदनविष्ट कहते किसे हैं देखिए खुदनविष्ट को हिंदी में कहते हैं आत्म कथा और इंग्लिश में कहते है आटो बायोग्राफी यानि कि जो राइटर है लिखने वाला वो अपनी ही जिंदगी के बारे में लिखने लगे कि उसकी जिंदगी में क्या क्या हुआ था उसके पास्ट लाइफ यानि की गुजरी हुए जमाने में कौन-कौन सी इंसिडेंट कौन-कौन सी घटना हुई थी वो कहां कहां गया था, किस-किस से मिला, क्या क्या किया? यह जारे चीज मतलने में लिखने लगे मेरे साथ क्या किया हुआ यह सारा चीज में किसी भी तरह लिखकर बता दूं तो उसको खुदनविष्ट बोला जाएगा नहीं थोड़ा काईदा कानून होता है लिखने के नियम होते हैं जैसे कि अर्दू ग्रामर उर्दू कवायत को आप लोगों को पाबंदी रखनी होगी लिखने कि समय ठेक है उर्दू कवायत की गलती नहीं चलेगी और उसके सांथ साथ आप लोगों को लफजों को सही सही यूज़ करना पर्फेक्ट लफज का यूज़ करना होगा और सजा कर लिखना होगा तब उसको बोल सकते हैं खुदनविष्ट ठेक नॉर्मली से आप अप लोग भी खुदनविष्ट नथने कोई दिकत नहीं है आई ऑप अपने भापने बारे में सब कुछ बताया था कि वो कहां कहां गया कौन-कौन सा युद लड़ा कैसे लड़ा कौन-कौन सी गलतिया कि यह सारा चीज बताया था उस आत्म कथा तुजू के बावरी नाम के सचे और अगर बाबर अपनी खुदनविष्ट नहीं लिखता तो अकबर को कैसे मालूम चलता कि उ लिखने में मालूम चलता है कि जो लिखा है इंसान आत्म कथा खुदनविष्ट वो कहां कहां जाना पसंद करता था उसको क्या चीज़े नहीं पसंद थी उसके अंतिमिच्छा क्या थी यह सारी चीज़े मालूम चलती है खुदनविष्ट लिखना चाहिए ठीक तो मतलब यह थोड़ा हिस्टोरिकल है बाबर वगारा के बारे में यहां पर मैं एक्स्ट्रा नॉलिज दे दी बट मेरा उदेश है यही था कि मैं आप लोगों को खुदनविष्ट को समझा सको उसी तरह यह चैप्टर भी क्या है खुदनविष्ट है और किसकी लिखी हुई खुद याद रखिएगा यानि किस चैप्टर के राइटर मुसंनिफ कौन है एहसान दानिश एहसान दानिश अपनी जिंदगी के बारे में बताये हैं जब वह उन्यूर्सिटी में थे तो लाहॉर यूनिवर्सिटी में मजदूर के तौर पर वहां पर काम करते थे तो उस वक्त के सब्सक्राइब का नाम रख दिया गया है मैं यूनिवर्सिटी में यानिका आप लोग को सबसे पहले चैप्टर तो नहीं पढ़ाओंगी सबसे पहले को एहसान दानिश के बारे में पढ़ाओंगी इनके बारे में कुछ details मतलब बहुत ज़्यादा details दिया है आप लोग के book में जो आप लोगो समझना जानना और याद रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है ताकि कहीं सभी question पूछे तो आप एक भी question छोड़ करना है ठीक तो चलिए सबसे पहले एहसान दानिश के बारे में सम हम देखिए इनका असल नाम यानि के रीयल नेम गया था वह था एहसानु-हक क्या Tea और अक्या नाम था रेने और इन पर वाल इनके पिता जी का नाम था क्ICIA नाम था क्या नाम था क्या नाम था क्यो청 एम एकिता मिटे तैकशिक तरूकर जो करके कहां अगे कांधला चले आए ठीक फिर से एहसान दानिश के पिता जी काजी दानिश अली मेरट के रहने वाले थे लेकिन मेरट को मेरट सित्तर के वतन करके यान की मेरट को छोड़ करके वो कांधला चले आए और कांधला में ही एहसान दानिश की पैदाइस उन्हें से 14 इस भी में हुई अब आदे बढ़िए एसान दानिश का तखलुस्क था दानिश याद रखिएगा यानि कि अपने शेरोशायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज करते थे वो क्या था दानिश तखलुस्क दानिश और इनकी तालीम की बात कर ले शिक्षा की तो यह चौथी दर्जा तक प गरीबी होती है गुर्बत जो कि एसान दानिश के जिंदगी में इनको पढ़ने का बहुत जिदा शौक था बहुत शौक था कि मैं पढ़ू कुछ बनूं और इनका शौक था मतलब मैं अपनी नाम से लाइब्रेरी खोलू ठीक है लेकिन इनका क्या बताएं गरीबी जो है इनकी सबसे बड़ी रास्ते में सफलता के बीच में सबसे बड़ी रुकावट आ रही थी और यह फूर्थ क्लास तक ही पढ़े थे लेकिन हां एसान दानिश जो है ना वह अपनी किस्मत पर विश्वास करने के बजाए अपनी मेहनत पर विश्वास किये और जो इनसान किस्मत पर विश्वास करता है ना वो कभी मतलब मुझे लगता है कि सकसे नहीं हो सकता है यह मेरा ओपीनियन है लेकिन जो मेहनत अपने प्लक पर विश्वास करता है ना वह हमेशा कामयाब होता है तो अहसान दानिश अपने किस्मत यानिकि अपने लग पर विश्वास करन करने पर मजबूर हो गए थे यानि कि एसान दानी जो है ना गरीबी के वज़ा से कम उम्र में ही यह ठेकेदार के पास मजदूरी करने जाते थे बालू अगरा धोते थे बिल्चा वगरा चलाते थे कुदारी वगरा ठेक अब आगे देखिया अर्बियों फार्सी की तालीम का कांदला में पाधा होए थे न काněरा के यह घुने धानि जिन भर मजदूरी करने के बाद अपने उस्ताद काजी मुहमद ख्ती किताबे लाते और शाम के वक्त अपने वालिद और चंद दोस्तों को पढ़कर सुनाते थे यहां पर बोला जा रहा है कि एसान दानिश के जो वालिद थे उनके पिता जी काजी दानिश अली उनको किताबे सुनने का बहुजदा शौक था मतलब वो चाहते थे कि कोई मेरे पा करते थे दिन भर मज़्दिय करने के बाद जब घर वापस लौटते थे तो वापस लौटते समय वह राज्ते में अपने उस्ताद यान कि अपने टीचर का जी दानाम जाकी याद लाइबरेरी से एक किताब निकाल लेते थे और किताब निकाल कर लाइबरेरी से घर लेकर आते थे शाम के वक्त एहसान दानिश जो है ना अपने पिता जी को बैठा देते थे और उसके बाद से उनके पिता जी के कुछ दोस्त भी आये रहते थे उनको भी बैठा देते थे औ और एसान दानुष नो किताबे पढ़ना शुरू करते और बाकि सभी लोग सुना करते थे ठीक है और इस तरह जो है किताबें पढ़ते थे देखिए एहसान दानिश जो है ना वो कांधला में कुछ दिनों तक मजदूरी किये लेकिन फिर कांधला को छोड़कर वो लाहूर आ गये और लाहूर में आकर वो इट धोने एक मिनट धोने ठीक है इट धोने का काम शुरू कर दिए बहुच्दा ये म पहनती आदमी थे देखिए मजदूरी भी किया करते थे और इनको पढ़ने का बॉइदा शौक था इनके अंदर से जुनून नहीं जाता था यह अब बुल सकते हैं मोटिवेशन पढ़ने का मोटिवेशन जो है ना ऐसान दानिश के अंदर से नहीं जाता था उन्होंने रं साजी दफ्तर की चोकिदारी फसल की कटाई बाग बानी इट ढोना बालू ढोना कुदारी चलाना बिल्चे चलाना यह सारा काम किये थे अहसान दानिश लेकिन इनको जिस पर सबसी जड़ा विश्वास था भरोसा था वो था मेहनत यह मेहनत पर अपने प्लक पर देखें कैसे जब इतना बहुत मेहनत की मज़धूरी करते थे और जो समय मिलत Dwight पढ़ाई करते ते अराम नहीं करते थे इतना पढ़ाई में मेहनत कि अपने नाम से लाहोर के एक मुहले में याद रखेंगा लाहोर के इक महले में अपना जाती कुत्ब खाना यान के अपन के नाम से दानिष के नाम से ठीक और उस वरक जो है ना चारों प्रह न यह मतलब यह बात प्हों गई कि आसाण दानिष़् का मतलब एक कुद्व का रहन यहन Eight क की लाइवडरेरी खुल हुआ जो जो कि एक मजदूर का काम करता था सोचिए आज जो है ना वो लाइबरेरी खोल दिया कि एक और लक्षे था कि वह अपने नाम पर यूनिवर्सिटी खोले ठीक लेकिन जब तक यह उनिवर्सिटी खोलते तब तक इनकी मौती हो गई अब कितना दिनों तक जिन्दा रहेंगे कि प्लाइब और उनिवर्सिटी खोलना यह चोटा बात बबढ़ा बात होता है अब देखिए अहसान दानिश हम जो है ना शेर वोशायरी करने के लिए कौन तेजीत किया तो याद रखियेगा यहीं मोटिवेट किये थे ते तुम क्या करो दिकना शूरू करो ठीक है तो ए एहसान दानिश को मोटिवेट किये प्रेरित किये कि भई तुम क्या करो से रोशारी लिखो ठीक और उसके बाद से एहसान दानिश के जो दोस्त थे तौकीर एक मिनत तौकीर हां तौकीर ताहिर के होसले अफजाई पर पहली मरतबब मुशायरा पढ़ा देखिए एहसान दान पहली बार मुशायरा पढ़े थे यह याद रखिएगा हो सकता है कि यहां पर अब्जेक्टिव में पूछ दे ठीक और एहसान दानिश रहना वह नजम के शायर थे शिरोशारी किये थे तो विजूली बात है कि यह शायर है लेकिन यह नजम के शायर थे यानकी कवीता देखिए यह जहान दानिश नाम का खुदनविष्ट है यह याद रखिएगा यह बहुत दा मशूर मतलब एहसान दानिश का लिखा हुआ सबसे मशूर खुदनविष्ट जहान दानिश नाम का खुदनविष्ट था यह याद रखना यह कभी नहीं हो सकता है अब्जेक्ट लिखे थे खुदनविष्ट नजम मतलब यह तो नजम के शायर ही थे कवीता धेर सारा लिखे थे यह ठीक और उसके बाद से इंतकाल की बात कर ले तो एसान दानिश्का इंतकाल हो गया था मार्च उनहीं सब्यासिस भी को लाहौर में ठीक अब देखें यहां पर जो है ना मै नाम था काला पानी ठीक याद रखिएगा यह अब्जेक्टिव में पूछता है और इसलिए में एक्स्ट्रा नॉलेज के तौर पर यहां पर लिखी हूं ठीक तो उर्दू में जो सबसे पहली बार खुदनविष्ट लिखा गया उसका क्या नाम था काला पानी किसने लिख नाम का यह पहला खुदनविष्ट किसने लिखा मौलाना जाफर थानेश्री उन्हें से 23 सिसमय में यह प्रकाशित किया गया था काला पानी नाम का खुदनविष्ट ठीक तो यह था आप लोगो का एक्स्टा नॉलेज और यह हो गया ऐसान दानिश्ट के बारे में कुछ ड खुदनविष्ट है इसका मैं पूरा कहानी बताती हूं कि इस आखिर खुदनविष्ट में एसान दानिश्ट अपने बारे में क्या क्या बताये हैं और उनके साथ यूनिवर्सिटी लाहोर यूनिवर्सिटी में क्या क्या हुआ यह सारी चीज़ है तो मैं बोड को मैं उनिवर्सिटी में नाम का यह जो खुदनविष्ट है इसकी पूरी कहानी को समझाती हूं बहुत ही जड़ा इंट्रेस्टिंग मजडार और अमेजिंग कहानी है जरा ध्यान से सुनिए गाइस कहानी को ठीक देखिए इस कहानी में मतलब इस खुदनविष्ट में एस तो देखिए इस चैप्टिर के शुरुवात में एहसान दानिश बता रहे हैं कि एक बुद्धू नाम का मिस्तरी था क्या नाम था उसका बुद्धू बुद्धू नाम का मिस्तरी था जो कि बहुत दा शरीफ और महनती था वो कभी भी मुझसे अच्छा से बात किया करता तो एक दिन जो है ना बुद्धू मिस्तरी मुझसे मिला यह कौन बोल रहा है कि एक दिन बुद्धू मिस्तरी से मुझसे मुलकात हो गई तो बुद्धू मिस्तरी मुझसे बोला कि कहो मियां क्या हाल है आज कल कहीं काम कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो कहीं काम चल रहा है ठीक तो एसान दानिश बुद्धु मिस्तरी से बो ले कि कहां दो तीन दिन से काम ही नहीं चल रहा है two three ओर रहा हूं 2 दिन से तो बुद्धु मिस्तरी बोले एसान दानिश कि कि लेखो UV मेरे मज़़ोर है रहर पर एक मजदूर की जरूरत है जहां पर तुम तो बार यह ना मिलेंगे तुम चाहो तुम मुजभणी करने के लिए चल चलो मेरे और मुझको अपने सांथ लेकर चली वाँना में कोई रिकर्त नहीं कैं तो बुद्धु lle बोले सोच लो एक बार फिर अगर नहीं जाना है तो पहले बता दो मैं किसी दूसरे आदमी का इंतिजाम कर लूँगा तो दा एहसान दानिश बोले नहीं नहीं मैं कल इसी जगह पर इंतिजार करूँगा तो यह बात तो कहकर बुद्धु मिस्त्री चला गया लेकिन एहसान पर इना काम करना है मुझे मतलब इनको रिहत का मतलब समझ में आ रहा था कि गायभस की चलाने वाली कोई जगह है जहापर मुझको क्या करना है गयभाइस को चलाना है किरप बागी समय थो बैठा रहूंगा मैं किताब ले कर जाओंग और पढ़ूंगा तो यह मतलब इनको इसको हाग दो वो चर्ती रहेंगी और मैं पढ़ूंगा इस तरह गया बैस विचल लेंगे मैं पढ़ भी लूंगा मजदोरे भी मिल जाएगी यह बहुत दाखुष्ट है कि इनको बहुत ही मतलब ज्यादा महनत वाला काम नहीं मिला है बहुत आसान काम मिला है ठीक तो अगल तो जब एसान दानिश्व उनवर्सिटी में पहुंचे ना तो चालों तरफ देख रहे थे कि कहां है गायभैस जिसको चराना है मुझे कहीं पर भी उनवर्सिटी में गायभैस नहीं दिखाई दी बलकि इनवर्सिटी में एक पेड़ था व्रिक्ष और उसके पास एक अव फ़िसने टक्नी क है जिसके जरीए से कुए से पानी निकाला जाता है उस बहुत बढ़ा लुहा का एकदम सर्किल याँनिक एकदम चकर की तरह पहिया बना हुआ था एकदम बहुत बड़ा लोहा का पहिया बना हुआ था और इसमें छोटी-छोटी खूटिया लगी हुई थी उसी खूटियों को पकड़ कर हाथ से एकदम धकेल कर चलाना था और पैर से भी धकेलना था पुरा इस तरह गोल-गोल गुमान था उसमें बहुत दम महनत की निकालना है और पानी निकालने के बाद तुमको एक हौज था वहाँ पर बहुत बड़ा उस हौज में पानी को भरना है और वह जो हौज में पानी भरा जा रहा था उससे सारा काम हो रहा था उनिवर्सिटी का काम हो रहा था तो तुमको क्या करना है इस रहट को चला-चला कर कुए से पानी निकालना है और इस होज को हमेशा भरे रखना है ताकि काम ना रूखे उनिवर्सिटी का काम होते रहे इसी होज में से पानी लिया जा रहा है ठीक यह सारा चीज एसान दानिश को बुद्धु मिस्त्री समझाए और बोले कि देखो तुम्हारे जैसा एक और आदमी आ रहा है जो कि यह रहत चलाता है ठीक है तो वह आता है तो तुम्हारी मदद करेगा ठीक तभी उसी वक्त आगया हो आदमी जिसका नाम था रत्ता रत्ता नाम का आदमी जो था वह भी वह क्या करता था वह रहत चलाता था और पानी निकालता था तो वह सही आया र माट लेना कितना कितना घंटा चलाओगे ठीक और तुम दोनों ये रहत चलाने का काम करोगे और इस होज को हमेशा भरे रखोगे पानी से ताकि उनवर्सिटी का सारा काम हो ठीक अब यह बात सुनकर एहसान दानिश्ट हो गए थे उनको लगा था कि गाये भैस चलाने वाला काम होगा बहुत दासान में पढ़ भी लूँगा लेकिन वह देखकर मतलब उनकी मतलब मात थनक गया था कि इतना खतरनाक जो गाये बैलो वाला काम है बैल वाला जो उतना भारी लुहा को घुमाने वालत था वह एक आदमी से करवा रहा है यह बहुत दाए मतलब यह अब वह ना भी तो नहीं कह सकते थे क्योंकि वह पहले ही बुद्धु मिश्ट्री पूछा था ऐसान दानिश्ट है कि अगर तुमको नहीं करना है तो बता देना मैं दूसरे आदमी को रख लूँगा लेकिन उस वक्त एसान दानिश्ट विश्वास दिला कर बोले थे कि नहीं मैं आऊंगा करने के लिए तो अब यह ना भी नहीं बोल सकते थे तो रत्ता जो है वह बैठकर वह रहट चलाने लगा घुमाने लगदम जोर से उस खूटी को पकड़कर जो लुह फिर उसके बाद से वह हट गया और फिर एसान दानिश्ट जाकर बैठे उस रेहट में और फिर वह चलाना शुरू किया ठीक चला रहे थे और बहुत दा उनको गुस्ता भी आ रहा था क्योंकि इसमें बहुत दा मेहनत लग रही थी सोच रहे थी कि मैं कहां आकर फस गया ठ उसके सान साथ जाकर वो गुनगुना पानी से नहा लिए और तब उनको ऐसा लगा कि मेरे अंदर तो कोई ठकान ही नहीं उनका सारा ठकान दूर हो गया ठीक है तो हरो जो यही करते थे जब रहट चला कर दिल बढ़ रहट चलाते और शाम को आते थे तो तेल की मालिश करते तो पर तरिफेंड पानी से नहा लेते तो यहीं अब देखिए और रता एक दूसरे के फ्रेंड यहीं की दोस्त बन गए थे दोनों का एक ही काम था रहट चलाना तो एक घंटा रत्त चलाता ठाह्ट तो एक ठंटा एक और अराम करते थे लेकिन आराम करने के बजाए क्या क किताब पढ़ते थे जो एक घंटा इनको मिलता था वो किताब परते थे फिर एक मतलब अपने एक घंटा पर इन ळोग को काम करना था और इस जो है न इसको दिन में चार घंटा मिलता था पढ़ाई करने के लिए तो चार घंटा पढ़ते थे क्योंकि चार घंटा आराम करने के बज़ाएं वह पढ़ा करते थे थे तो इस तरह होता था काम और यहर रोज का आप बोल सकते जौब बन गया था इसान दानिश को नहीं पुछता थे कि क्या जगा है वो वेचारा कितना अच्छा सो रहा है एसान दानिश जगाओंगा उसकी निंद खराब होगी वेचारा पढ़ते-पढ़ते सो गया है मैं ही एक्स्टर चला दे रहा हूं रहते थे तो ठेकेदार भी आता था ना तो देखता था कि यह सोया हुआ है रत्ता से पूछता था वो क्यों सोया हुआ है तो रत्ता जूट बोल देता था कि भाई वह अभी सोया हुआ है ठीक अभी तो गया अभी मैं आया रहर्ट चलाने के लिए अभी वह जाकर सोया है तो सो लेने दीजिए ठीक जब उसका समय होगा तो मैं उठा दूगा और रता जिलता था तो रत्ता बताता-ता था कि ठीके दार आया थे पूछ रहे थे तो तुम क्यूंटता कि मेरी बहुत्ता-तक पढ़ता और तुम अशना अच्छा फ्रेंड है मेरा कि मेरी बहुत धार कर रहा है तो इसифरा जो रहा ना रत्ता एक औरा जए दो गंटा काम करता और संदनीष दो गंटा पडते थे और संदानेश एक ही घंटा रिहर्ट चलाते थे ति यह अधिया के बारे में ईह साथा खुबाप्शूरत और गठीले बदन का नौजवान था ठीक राज-पुतानी खंदन से था और इसां धानेसि यह बोल रहे से सोच रहे थे कि पता नहीं रत्ता के माबाब की कौन सी मजबूरी रही होगी जो कि रत्ता को इतने खराब जगा पर इतना मेहनत वाला काम करने के लिए पता नहीं राजपुताना खंदान का है तेकिन फिर भी इसकी माबाब की क्या मजबूरी रही होगी जो कि इतने मतलब इ एक दिन जो है ना रत्ता नहीं आया काम किया था उस रहट पर याद रखिएगा एक ही दिन काम किया जिस दिन रत्ता नहीं आया था ठीक है और उसके बाद से जब अगला दिन हुआ तो अगला दिन जो है ना एसान दानिश अकेले काम कर रहे थे मुंशी का लड़का भी नहीं आया रहत पर काम करने के लिए वह अकेले रहत चला रहे थे एसान दानिश ठीक है और उसी दिन अगले ही दिन मालुम चला कि रत्त जो है वो उसकी मौत हो गई है चारों तरफ यह शोर मच गया कि रत्ता की मौत हो गई रत्ता इंतिकाल कर गया उसको चार-पांच खुन के दस्त आये और उसकी मौत हो गई जब यह बात इसान दानिश सुने था इनके दिल को बहुत दा शौक्ट लगा अचानक रत्ता की मौत रत्ता इनका बेस्ट फ्रेंड बन गया था इनका रॉंग्टा खड़ा हो गया टेक्ट यह स्टॉप में पड़ गए कि रत्ता की मौत कैसे हो सकती है चार-पांच खुन के कि मेरा तो एक वही बेस्ट फ्रेंड था जो कि मेरी मदद करता था एक घंटा के बजाए दो घंटा रहट चलाता ताकि ताकि मैं पर सकूं लोग खास लोग जो थे वह क्यूं उतना जल्दी छोड़ कर चले जाते यहीं सोच रहा था सोच रहते हैं अब देखें क्या हुआ रता की तो मौत हो गई एसान दानिष अब अकेले आकर रहट चलाते थे चलाते थे और उसके बार ते मुंसी जो है वह अपनी लड़के को भेज फिर से बेजने लगा मुंसी का लड़का फिर से रहर चलाने के लिए आ गया तीकर वो भी रहर चलाता था ठीकर लेकिन एक द करने के लिए बात फैल गई अब वेचारे अकेले औरCH फैल की देखो तुमuju अकेले बचे हो एक काम करो तुम brightness कर कर दिये जाएगा तुम लेकिन जो दूसरा मजदूर है उसका काम। तुम याँ कि तुम ही अकेले दीन भर रहट करा है ना तो ऑसान की बोले ठीक js सब्सक्राइब करने लगें तो यह राज मिस्तरी का काम पर लग गये राज मिस्तरी को ले कर जाते थे राज मिस्त्री का काम करने के लिए दिवाल वगरा जुडाई का काम करने के लिए तो देखिए राज मिस्त्री का भी काम किये थे ठीक और उसके बार से बहुत सालों के बाद बहुत वर्थों के बाद उसी युनिवर्सिटी में यही लाहूर युनिवर्सिटी में वह एक एक दानिश से जाकर पूछे कि आप एसान दानिश है का जो इस इनिवर्सीटी में मजदूर का काम किया करता था आज देखिए आज मैं बहुत सालों के बाद इस इनिवर्सीटी में एक्जामिनर के तौर पर आया हूँ तो सुचिए कितना ज़्यादा एहसान दानिश मेहनत किये होंगे पढ़ाई करने में मेहनत इतनी खामोशी से करो ना कि कामयाभी शोर मचा दे चारो तरफ और वही किये थे एहसान दानिश खामोशी से ये महनत किया करते थे मजदूरी भी करते थे और मेहनत करते थे और जिस यूवजजुर का काम किये थे ना उसी निस सिटी में बहुत सालों के बाद ये एक्जामीनर के तौर पर आए एकदम एंट्री जबरदस्त हुई इनकी और सभी लोग देखकर चौक उठे और सभी लोग के मनदब चारों तरव ये बात पहल गई देखो वह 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 एहसान दानिश जो कि इसी में मजदूर का काम करता था आज वही एक्जामीनर बन कराया है सभी लोग चौक उठेते खुश थे और इसान दानिश इनको तो और बीज़दा खुशी होगी भई अपनी सफलता को एचिव किये थे सफलता जिसको मिल जाती वह बहुत दाख खुश होता ही है तो इस तरह जो है एक एसान दानिश जो क सभी लोग को शौक्त कर दिए ठीक सचिये कितना मेहनत किये थे इसलिए मैं आप लोग को भी कहूंगी कि मेहनत इतनी खामोशिर सकी जेना कि कामयाभी आपकी शोर मचा दे चारो तरफ और तब सब लोग को मालूम चले कि अच्छा यह है मैं तो इसको देखा था लेकिन यह तो यहां पर काम करता था या फिर ये तो घूंता रहता था या चाहना कितना सफ़ल कैसे हो गया इस तरह होना चाहिए इतना मेहनत कर देजिये पढ़ाई में की सभी nostalgic की आप लोगों को समझ में आया होगा कोई भी कमफीजन वो इस चैप्टर से या फिर मुसानिफ से रिलेटेड आप हमें कमेंट करकर पूछ सकते हैं बाकी में आप लोगों को जो कुछ भी समझाई ये पूरी कहानी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है फट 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 वीडियो को लाइक केजिए और चारो तरफ शेयर कीजिए और अगर चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लेने के बाद बैला करने अनकी घंटे को दुबाकर औल का अपसने फ्लिक कर लेना है उससे होगा यह कि मेरी रोज आने वाल वीडियो का और नोट्रिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुशने का ठीक तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में टॉपिक के साथ तब तक के लिए जहिंद और खुदा हाफिज